देश में बबाल पर होने वाले टीवी डिवेट में नहीं शामिल होंगे सपा प्रवक्ता अखिलेश ने लगाई ट्रूप पैगंबर मुहम्मद की खलाब नुपुर्शर्मा की कथित विवादत बयान की बाद देश भर में महाल गर्म होता जा रखा है कई शेहरों में मुस्लिम समुदाई ने शुक्रवार को जम कर प्रदर्शन की तो कई शेहरों में उपद्रव भी हुआ कहीं रेलवे लाइन ब्लॉक कर दी गई तो कहीं पुलिस चौकी फूग दी गई और कई जगाहों पर जम कर पत्राव होए पैगंबर महम्मद की खलाफ नपुष शर्मा की कथित विवादि टिपणी की बाश शुकरवार को देश भर में जम कर प्रदर्शन होए वहीं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष ने अपने सभी प्रवक्ताओं के डिबेट में शामल होने पर रोक लगा दी है समाजवादी पार्टी के सभी मेडिया पैनलिस्ट और प्रवक्ताओं को सक्तिनरदेश दिये गए हैं कि वे प्रदेश और देश भर में शुरू हुए विरोध प्रदर्शनों को लेकर होने वाले डिबेट में भाग ना लेने जाए और ना ही कोई बयान जारी किया जाए वहीं All India Muslim Personal Law Board की महासचिव मौलाना खालिद सैफल लहर रह्मानी ने प्रैस नोट जारी कर बताया कि बोर्ड अध्यक्ष उपाध्यक्ष के अलावा अन्य पद अधिकारियों ने उलेमाओं और बुद्धी जीवियों से अपील की है कि इसलाम और मुसल्मानों का मजाक उडाने वाले टीवी चैनलों की बहस और डिवेट्स में शामिल ना हो बोर्ड ने कहा कि अगर हम इन कारक्रमों और चैनलों का वहिशकार करते हैं तो इससे ना केवल उनकी टी आरपी कम होगी बलकि वे अपने उदेशे में बुरी तरहा से फेल भी होगे करते हैं करते हैं आज का जो प्रोटेस्ट है हमारा डिमांड है नुपर शर्मा को अरेश्ट किया जाए हम लोग मुसलिम लोगों की डिमांड है कि नुपर शर्मा को अरेश्ट किया जाए Kej why लोग गलत इंसान होता हो आज यहां पर हम लोग 125 ऑल्प होके ही यहां पर सिब मुसलिम रहता यहां पर मन्दीन नहीं होता लेकिन हम लोग हिंडू का बहुत molta गठें हम मारे हम हम लोग हिंदुस्तान हम हम माने हिंदू और मास मुसल्मान हिंदू मुसल्मान मिल के यह देश चलेगा